हेलो स्टुएंट्स तो आपके लिए एक बहुत बढ़िया गुड न्यूस है कि CSE भी ने अपनी नोटिफिकेशन आउट कर दिये है और अभी इन्होंने कल के पेपर में दिया हुआ है ना 22 तारीक को नोटिफिकेशन निकाली थी आज के दैनिक भासकर के पेपर में आया है राइपूर में आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है notice for recruitment और यह notice किसके लिए निकला है junior engineer के लिए ठीक है तो including backlog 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 की post भी रहेगी junior engineer है और प्राइज और आपका recruitment कितने कबसे चालू होने वाला है वो होने वाला 29 तारीक से है याद रखेंगे कबसे start होने वाली form filling होने वाली है start 29 September से यह ना form filling form filling start हो जाएगी 29 September से ओके और next एक और information है इसके लिए कि civil वाले है na civil वालों के लिए total post आईए 40 याद रखेंगे civil के लिए total post आईए 40 जिसमें general की है 28 ठीक है general की है 28 और OBC की है OBC की है 8 और SC की है 2 और ST की है 2 ठीक है तो इस type से divide किया गया है इसको post को ठीक है total 40 post आईए civil में काफी अच्छी है और अगर मैं बात करूं salary की तो salary काफी decent है शुरू में आपका 35 400 का है basic pay और ये 112,400 तो in hand मैं आपको बता रहा हूँ in hand ये approximately कहीं नहीं तो 60,000 रुपए तो आपको मिलने वाले हूँ ठीक है 60,000 तो आपकी salary हो ही जाएगी जल्दी हो जाएगी जब join करोगे तब 40 45 के अवाद रहेगी probation period लिखा है stipend during the probation period ठीक है और इसकी detailed information लेके आने वाले अमित सर आज रात को तो आज रात का session miss नहीं करेंगे ओके ध्यान से देखेंगे कुछ बढ़िया information मिलने वाली है आपको इसके बारे में तो एक ये बहुत good news है तो इस good news का फायदा उठाएं और तयारी करते रहें ओके all the best